उन्नीस में वैकेंसी नहीं आई, बीस में भी वैकेंसी नहीं आई मेरे दोस्त। माँ बाप ने क्या किया होगा, शादी कर दी, उस लड़की की बेचारी की शादी हो गई। हमें CET नहीं चाहिए, हमें रोजगार चाहिए। मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। मैं राकेश यादव आप सभी का स्वागत कर रहा हूं। मेरे प्यारे बच्चों, दो दिन पहले दैनिक भास्कर ने एक आर्टिकल लिखा CET के बारे में और हर यूट्यूबर ने इस पर वीडियो बनाई और बच्चों में बहुत सारा कंफ्यूजन क्रिएट हुआ। मैं कोशिश करूंगा अपने तर्कों के साथ आपको एक एक चीज का जवाब दे पाऊं। मेरे प्यारे बच्चों, CET हमारे लिए फायदेमंद है या नहीं, इसको जानने के लिए हम इसके इतिहास पर चलते हैं। मेरे बच्चों, सबसे पहले CET जो था वो 1990 में वीरप्पा मोइली जी, कर्नाटक के जो चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने इसे लागू करने का प्रयास किया। 2004 और 5 में महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने और बेंगलोर ने एग्जाम कंडक्ट कराए CET के। और सबसे बड़ा जो समझने का तरीका हो सकता है वो ये, जो भारत सरकार ने CET से रिलेटेड कोई काम किया हो, तो भारत सरकार ने CET से रिलेटेड काम किया CTET, central teacher eligibility test. मेरे प्यारे बच्चों, CTET पहली बार 2011 में इंट्रोड्यूस किया गया और आज 2023 तक लगभग 15 बार ये एग्जाम कंडक्ट हो चुका है। पहले हर साल में दो बार, अब साल में एक बार। इसका उद्देश्य यही था कि हम मिनिमम एक ऐसी क्वालिफिकेशन बच्चों के लिए रख दें, एक मिनिमम क्राइटेरिया रख दें कि कम से कम इतना तो टीचर क्वालिफाइड हो ही हो, उसके बाद हर स्टेट गवर्नमेंट अपना एग्जाम कंडक्ट कराए, सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम कंडक्ट कराए और बच्चों का सिलेक्शन करे। मेरे प्यारे बच्चों, जो बच्चा CTET क्वालिफाई कर लेता था उसको तीन साल की उसके स्कोर की वैलिडिटी मिलती थी और उसके आधार पे वो अपने और एग्जाम देता था। कौन सा एग्जाम देता था जी? केंद्रीय विद्यालय के, केवीएस। मेरे प्यारे बच्चों, केवीएस ने कब कब एग्जाम कंडक्ट कराए मैं उसके बारे में बताना चाहता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, 2018 में केवीएस ने वैकेंसी निकाली, 24 अगस्त 2018 को वैकेंसी आई और फाइनल सिलेक्शन इन्होंने दे दिया एक साल 14 दिन में। बहुत बढ़िया काम किया। लेकिन जिस बच्चे ने 2019 में CTET क्वालिफाई किया, क्या वो इसमें क्वालिफाई कर सकता था? या 2018 में भी जो एंड नवंबर का CTET था, क्या वो इसको अप्लाई कर सकता था? नहीं। 2019 में अप्लाई कर सकता था? नहीं। 2020 में कर पाया? नहीं। 2021 में कर पाया? नहीं। 2022 में कर पाया? नहीं। क्यों? क्योंकि 18 के बाद 2022 तक कोई वैकेंसी ही नहीं आई। 2023 में वैकेंसी आई CTET की, कब? 5 दिसंबर 2022 से 2 जनवरी 2023, यानी बिल्कुल दिसंबर के आखिर में, यानी लगभग लगभग मोटे तौर पे साढ़े चार साल। यानी मेरे प्यारे बच्चों, मेरी कोई बहन बेटी हरियाणा की रहने वाली, राजस्थान की रहने वाली, यूपी की रहने वाली, अगर उसने 18 में CTET क्वालिफाई किया है और वो ये उम्मीद कर रही है कि मेरी केंद्रीय विद्यालय में नौकरी लगे, तो वो ये सोच रही होगी कि 18 में मैंने टेस्ट क्वालिफाई किया, 19 में मेरा वैकेंसी आएगी केंद्रीय विद्यालय की, मैं चटाक से सिलेक्शन ले लूंगी। क्यों? क्योंकि मेरी इस समय पढ़ाई मजबूत है, मैं स्टूडेंट मेरे अंदर जिंदा है और मैं रोज मेहनत कर रही हूं। लेकिन वो बच्ची इंतजार कर रही है, 19 में वैकेंसी ही नहीं आई, बीस में भी वैकेंसी नहीं आई मेरे दोस्त। माँ बाप ने क्या किया होगा? शादी कर दी। उस लड़की की बेचारी की शादी हो गई, वो इक्कीस में भी इंतजार करती रही, बाल बच्चे हो गए, गृहस्थ जीवन हो गया। उसे पता चला कि 2023 में वैकेंसी आई। मेरे बच्चों ये बताओ, एक बच्ची की रुचि थी टीचर बनना, उसका पैशन था टीचर बनना, क्या हमने उसके साथ अन्याय नहीं किया कि जो 2018 एंड में सीटेट क्वालिफाई हो रही थी, 2023 तक हमने वैकेंसी नहीं निकाली? क्या उन बच्चों के साथ यह न्याय है? और कहीं ऐसा ही तो हमारे साथ नहीं हो जाएगा SSC वाले बच्चों के साथ या और जनरल कंपटीशन वालों के साथ? क्या यह तौर तरीका केवल सीटेट वालों पे ही लागू है? क्या यह हालत सीटेट की है? नहीं, औरों की भी है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, स्टेट की बात करें तो यूपी में पीईटी के नाम से टेस्ट कंडक्ट हुआ, इसकी अभी फाइनल ज्वाइनिंग अभी तक चल रही है शायद। हरियाणा में 2021 में CET लागू किया, इसमें कोर्ट का स्टे लगा हुआ है। ऐसे ही राजस्थान में लागू हुआ, जिसके परिणाम आपको पता है। मेरे प्यारे बच्चों, Railway वैकेंसी आप जानते हैं, 2019 1 मार्च को नोटिफिकेशन आया था एनटीपीसी, आज चार साल हो चुके हैं, अभी भी प्रोसेस जारी है ज्वाइनिंग का, चार साल। यही हालात डीएसएसबी के स्पेशल एजुकेटर की मार्च 2021 में वैकेंसी आई थी, उसके बाद अभी तक वैकेंसी नहीं आई है। अब इस समय अगस्त के लास्ट में वैकेंसी आई 2023 में। आप सोचिए 2021 से 2023 कितना समय है। एक नई पौध पैदा होती है 2019-20 में, वैकेंसी आती है 2023 में, क्या वो इंतजार करेगी? नहीं। तो ये बच्चों के साथ अन्याय है। कुछ यूट्यूबर मात्र व्यू के लिए कि जैसे ही आर्टिकल देखा दैनिक भास्कर का, आओ तुरंत वीडियो बना दो, नहीं, हमें बच्चों को सचेत करना होगा, सही और गलत समझाना होगा, हमें डरना नहीं होगा, हमें खुल के अपनी बात रखनी होगी। मेरे दोस्त, अगर हम बात करें भारत सरकार की, तो भारत सरकार ने CET जो है वो पहली बार 2015 में अनाउंस किया वन नेशन वन थ्योरी के ऊपर, one nation one election, one nation one card, one nation one policy, one nation one exam, और उसी के आधार पे कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट रखा गया, जिसकी चर्चा हुई 2015 में और कहा गया इसके लिए नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी हम बना रहे हैं। उसके बाद चर्चा 16, 17, 18 कोई चर्चा नहीं। 19-20 में चर्चा दोबारा से गर्म हुई, उसके बाद फिर ठंडी हो गई। 19 में चुनाव थे, ठंडी हो गई। फिर 2023 में अब दो दिन पहले फिर से एक आर्टिकल आया, चर्चा फिर गर्म। मेरे दोस्तों, हमें समझना पड़ेगा ये CET कहीं एक चक्कर तो नहीं, कहीं ऐसा सरकार तो नहीं कर रही कि हर साल CET होता रहे और सरकारी नौकरियों का अता पता ही ना रहे कब निकली। हम ये नहीं चाहते। और मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको कुछ अच्छे बोर्डों का भी एग्जाम्पल देता हूं, उन बोर्डों में पहले क्या गलतियां थी और फिर अब क्या सुधार हुआ है।
मेरे प्यारे बच्चों, ये वो नोटिफिकेशन था या आर्टिकल था जो दैनिक भास्कर में आया। मेरे बच्चों, अगर मैं SSC की बात करूं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की, 2019 में जो वैकेंसी आई 22 अक्टूबर 2019 को, उसमें दो साल पांच महीने सत्रह दिन लगा दिए फाइनल रिजल्ट देने में। मैं उन यूट्यूबर्स का, टीचर्स का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं और उन बच्चों का कि उन बच्चों ने मुहिम चलाई, ट्विटर पे कैंपेन किया, यूट्यूब पे कैंपेन किया और अपनी बात मोदी जी तक पहुंचाई। जैसे ही मोदी जी के कानों तक हमारी बात पहुंची, तुरंत सुधार हुआ और आप एक ऐसे परिणाम को देखकर भौचक्के रह जाएंगे कि अगर हम अपनी आवाज मुख्य आदमी तक पहुंचा दें, मेरी हिम्मत नहीं है लेकिन आपकी हिम्मत है, आप चाहें तो इस आवाज को पहुंचा सकते हैं, तो तुरंत सुधार होता है। आपको ये मानना पड़ेगा कि हर चीज मोदी जी नहीं बनाते, ये सारी पॉलिसी कौन बनाता है? कुछ अधिकारी बनाते हैं, एसी कमरों में बैठकर बनाते हैं। वो अधिकारी बनाते हैं जिनके अंदर से स्टूडेंट को खत्म हुए लगभग तीस साल हो चुके, तो वो स्टूडेंट के करंट के दर्द को जानते नहीं है। मैं जानता हूं मोदी जी गरीब परिवार के बच्चे हैं, चाहे बेचने वाले के बच्चे हैं, इसलिए उनको गरीब बच्चों का दर्द पता है, उनको पता है एक छात्र के दर्द क्या होते हैं। और ये दर्द हमने उठाया 2018-19 में, हमने आवाज बुलंद की कि इत इतना समय लग रहा है आपकी रिक्रूटमेंट एजेंसी को, और आज परिणाम मेरे दोस्तों ये है, आपकी आंखें फटी रह जाएंगी कि SSC, वही SSC जो ढाई ढाई तीन तीन साल रिजल्ट नहीं दे रहा था, मोदी जी के प्रयासों से, हमारे प्रयासों से मात्र सात महीने छब्बीस दिन में, मात्र सात महीने छब्बीस दिन में मेरे दोस्तों फाइनल रिजल्ट दे रही है। टायर वन हो रहा है, उसके दो महीने बाद टायर टू हो रहा है, फिर आपका फाइनल रिजल्ट आ रहा है। क्या कोई एग्जाम ऐसा करेगा जिस दिन एग्जाम कंडक्ट हुआ उसके पांच छठे दिन तो आपकी आंसर किया जाती है, उसके दो महीने बाद उसका सेकंड टायर हो जाता है, उसके दो महीने बाद तो फाइनली रिजल्ट आ जाता है। ये सब भारत सरकार की नेक नियत और अच्छी नियत का प्रयास है और मेरे प्यारे बच्चों आपकी मेहनत का भी प्रयास है, क्योंकि सरकार वही काम करेगी जो आवाज आप उनके कानों तक पहुंचाना चाहते हैं। मैं मोदी सरकार से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा इन बच्चों के थ्रू कि हम किसी भी प्रकार के CET का पक्ष नहीं रखते, हम नहीं चाहते CET लागू हो, हम नहीं चाहते कि SSC वाले बच्चों का या गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव जो सर्विसेज होती हैं या और दूसरी सर्विसेज हैं, इनकी तैयारी करने वाले बच्चे भी CTET की तरह परेशान हो। हम ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते कि एक वैकेंसी 2018 में आई केंद्रीय विद्यालय की, अगली वैकेंसी 2023 में आई। मेरे दोस्तों आप सोचिए, एक बच्चा जो 2018 में तैयारी करना शुरू करता है, 2019 तक अपने अंदर जोश बना के रख सकता है, 20 तक जोश बना के रख सकता है, 23 तक थोड़ी जोश बना के रख सकता है। कोई रजनीकांत थोड़ी है हमारा बच्चा, गरीब परिवार का बच्चा है, उससे आप क्या उम्मीद कर रहे हैं? वो पांच पांच साल अपने अंदर मोटिवेशन भरता रहे और आप वैकेंसी निकालो। नहीं नहीं, हमें यह व्यवस्था चाहिए जो मोदी जी ने दी है। मात्र सात महीने छब्बीस दिन में स्टार लगा दिए बच्चों के कंधे पे, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बना दिया। यूपीएससी जैसा बोर्ड भी ये काम नहीं कर सकता, या और कोई रेलवे बोर्ड की हालत देख लो, चार चार साल तक प्रोसेस अटके पड़े। हम मोदी जी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आपने जो प्रयास यहां किए बच्चों की भलाई के लिए, इसी प्रयास को जारी करिए। आप CET इसलिए मत रखिए कि बच्चा घूमता रहे, घूमता रहे, घूमता रहे, उस चक्कर में घूमता रहे, बच्चे को रोज गुड फील हो, फील गुड फैक्टर लगे, अच्छा मेरा CET क्वालिफाई हो गया, मेरा CET क्वालिफाई हो गया। वो तीन साल घूमता रहे, उसकी वैकेंसी नहीं निकल रही है। जैसे ही पौध का जन्म हुआ तुरंत उसको उसका आहार मिलना चाहिए। बच्चा उन्नीस, बीस, इक्कीस साल का तैयार हुआ, उसके सामने वैकेंसी पेश होनी चाहिए, वो काबिल है, वो बनना चाहता है, तुरंत चला जाए। सर आप सोचिए, एक बच्चा टीचर बनना चाहता है, छोटी छोटी आंखों ने बड़े सपने सोचे हुए टीचर बनने के, मन में जुनून पैदा कर रखा है, पैशन पैदा कर रखा है टीचर बनने का। 2018 से तैयारी करनी शुरू कर रहा, 2023 तक वैकेंसी नहीं आ रही। आप क्या सोच रहे हैं? वो जुनून को बनाए रखेगा, उस जुनून के मारेगा लात और अपना रोजगार पकड़ेगा। सर वो रोजगार पकड़ेगा, वो कोई दूसरा रोजगार पकड़ेगा, वो कोई प्राइवेट जॉब करेगा या किसी दूसरी सरकारी नौकरी में जाएगा, वो सिपाही बनेगा, सब इंस्पेक्टर बनेगा, कोई और वैकेंसी पकड़ेगा। सर आप ये सोचिए, उसका पैशन था, वो ईमानदारी से टीचर बनना चाहता था, समाज का भला करना चाहता था, बन गया सब इंस्पेक्टर, थानेदार, जिसमें उसकी रुचि नहीं। वो काम इसलिए कर रहा है क्योंकि उसको रोजगार चाहिए, लेकिन वो काम वो इसलिए नहीं कर पाया जो उसे पैशन से करना था, क्योंकि सरकार की तरफ से वैकेंसी टाइम से नहीं आई। हम चाहते हैं कि आप कोई पात्रता परीक्षा मत रखिए, बच्चा ग्रेजुएट है, वो अपने आप में ही पात्र है इस बात का। अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो हर साल हर डिपार्टमेंट की वैकेंसी निकालिए। हम नहीं कहते कि आप एक लाख वैकेंसी निकालिए, नहीं, आप थोड़ी निकालिए, लेकिन हर साल निकालिए, ताकि जैसे जैसे बच्चे तैयार हो उस नौकरी में सिलेक्शन ले, तैयार हो सिलेक्शन ले, तैयार हो सिलेक्शन ले, रुके ना हमारा बच्चा। इसलिए सर मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप CET रखना ही चाह रहे हैं तो SSC वो एग्जाम बोर्ड है जो बहुत सारे एग्जाम कंडक्ट कराता है, बहुत सारे डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसी कराता है। तो छोटे छोटे अलग अलग डिपार्टमेंटों के लिए CET ना रख के इसी का जो प्रीलिम्स है ना, इसी को CET मान लो, क्या दिक्कत है? सर मेरी फिर से आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है और इन बच्चों से रिक्वेस्ट है, मेरी बात तक सही ठीक ठिकाने पहुंचा दी जाए कि भाई हम CET नहीं चाहते, कति नहीं चाहते, हम चाहते हैं टाइमली वैकेंसी, आप कम निकालो पर वैकेंसी निकले, बच्चा हर साल अपनी नौकरी की तैयारी करे और अपनी नौकरी पाए, क्योंकि छह छह साल पांच पांच साल नौकरी की तैयारी नहीं होती।
उसमें तो दिमाग खराब होता है बच्चे का। इसलिए सरकार से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, जो मोदी जी ने इतना बेहतरीन काम कर रखा है और मात्र सात महीने छह दिन में, छब्बीस दिन में ज्वाइनिंग दे रहे हैं, इस बोर्ड की तारीफ की जानी चाहिए, एसएससी के लिए खड़े होकर ताली बजानी चाहिए जो भारत सरकार के अधीन और इतना बेहतरीन काम कर रहा है, और ऐसे बोर्ड के तहत ही मैक्सिमम एग्जाम कंडक्ट कराने चाहिए सर। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सबसे ये रिक्वेस्ट है, ये CET अगर आ गया तो भैया ये नौ ग्रह चल पड़ेंगे दोबारा से। और हमें यह समझना होगा कि हम रोजगार चाहते हैं, हम रास्ता नहीं पकड़ना चाहते घूमने का। इसलिए आज ही इस आवाज को वहां तक पहुंचा दिया जाए जो ऐसा कुछ कदम उठाने की सोच रहे हैं, या अपनी मंशा को पूरी तरह जाहिर करे सरकार कि उनके पीछे मंशा क्या है, या सरकार यह बताए कि हम CET रखना चाह रहे हैं, लेकिन जब CET आएगा तो उसके तीन महीने के अंदर अंदर हर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट अपना एग्जाम कंडक्ट कराएगा। ऐसा नहीं हो कि 2018 में वैकेंसी आई हो, अगली वैकेंसी 2023 में आप निकाल दें। हम ये काम नहीं चाहते। इसलिए मेरे प्यारे बच्चों, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, इस बात को पुरजोर तरीके से बिल्कुल ठिकाने से पहुंचा दीजिए जहां पहुंचानी है। और दूसरा, उन यूट्यूबर से भी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि भाई जिस चीज में आप सीरियस नहीं है, छोटे मोटे व्यू पाने के लिए रायता मत फैलाया करो, आप सारा मामला खराब कर दोगे, आपको चीजों का बेसिक नहीं पता है। इसलिए सारे बच्चे पुरजोर तरीके से अपने विचार रखें, आप क्या चाहते हैं, आप हर हाल में ये चाहते हैं कि वैकेंसी आए, हर साल आए, हम एग्जाम कंडक्ट हो, सिलेक्शन ले, आगे बढ़े। मेरे प्यारे बच्चों, हमको CET नहीं चाहिए, हमें CET नहीं चाहिए, हमें रोजगार चाहिए, हम एक और चक्कर नहीं लगाना चाहते। जैसे मोदी जी देश का विकास कर रहे हैं, क्या कहीं अधिकारी ऐसा तो नहीं कि नौकरियों का निकास कर रहे हो? हमें एग्जिट नहीं करना, हमें रोजगार चाहिए और प्रॉपर चाहिए, साफ सुथरी व्यवस्था के तहत चाहिए। Thank you मेरे प्यारे बच्चों। आपके और कोई विचार है तो कमेंट में रखिए, हम जरूर उस पर अगली वीडियो बनाएंगे और आपकी बात आगे रखेंगे। धन्यवाद।